कि नमस्कास थाती हूं एक बार फिर से आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है लो दाइक क्लासेस के बीए प्लेटफार्म पर दोस्तों बीए बीए सी बीकोम बीए बीए चैसी बीए एललवी और बीसी एके सभी सेकेंडियर वाले चात्रों के लिए फाउंडेशन कोर्स के अंतरगत इंग्लिश लेंगेज और फाउंडेशन वाले सीरीज में दोस्तों हम जिन 350 कोशन आंसरों पर डिसकस कर रहे थे या जो सीरीज हम ने प्रारम की थी उसके छे लेक्चर अभी तक हो चुके थे और साथ भी लेक्चर पर दोस्तों आज हम डिस प्रादूं आप लोगों को कि अंसीन पर फाट आने वाले हैं पारट ऑ और पार्ट थू ठीके ना पारट वन और पार्ट करेंगे जिनमें से डोपेशेच पर आज हम चर्चा करने वाले हैं पारट वन के अंतरगत ठीके ना वन और टूबर उसके बाद में जो लास्ट की तीन से उस पर हम नेक्स्ट वाले पार्ट में चर्चा करेंगे चलिए तो शुरू करते हैं आज का सेशन जैसा मैं फिर से एक बार रोल रिपीट कर दूँ यह सेशन बीच में होल्ड किया गया था इसको फिर से हम प्रारम करने जा रहे हैं जिसमें जितने भी मैंत्पूर तो थोड़ा बाहर जाना हो चुका था इस कारण से क्लासेश ओप हो चुकी थी बीच में लेकिन अब आपको कंटीनियू मिलना प्रारम हो जाएगी ठीक है न सभी क्लासेश कंटीनियू हो जाएगी आई दोस्तों शुरू करते हैं जो पहली बार हमको फोलो कर उनको बता द आएंगे और यहीं प्लेलिस्ट से आप तरतेक लेक्षर की डिस्क्रिप्शन में जाकर के उसके नोटस भी डाउनलोड कर सकते हैं निश्वल को रूप से ठीके लेक्षर का भी कोई चार्ज नहीं है और अगर आप कंप्लीट सबजेक्ट की नोटस अगर एक ही इस्थान प कर सकते हो एक भी कर सकते हो डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है गुरुप की उसे जोइन करके और आप अपने study को बहतर बना सकते हैं चलिये शुरू करते हैं दोस्तो शुरू करते हैं तो इसका में फोरमेट पहले आप लोगोぎो को समझा दूँ जिससे की आज इंग्लिस दोनों ही फॉर्मेट में मैं आपके लिए पैसेज ला चुका हूं ठीके ना पहली पैसेज है हमारी इलाइची मसालों की रानी इलाइची ठीके ना तो इस पर एक पैसेज बनाय गया है और इसमें इसकी विशेस्ताओं की चर्चा की गई है कहां पर किस प्रकार से होती है यह सारी चर्चा की गई है जिनने हम अपने कोश्चन आंसर के मादिन से पूरी पैसेज को समझने वाले हैं कि लिए लेकिन एक बात याद रहे लेक्षर आप देखिए कोश्चन आंसरों को यहां पर सोल्व कीजिए लेकिन जब आप पीडिए इसका डाउनलोड करे है कि लिए हिंदी इंग्लिश में complete पूरी पैसेज में ने दोनों ही फॉर्मेट में आप लोग के लिए यहाँ पर अभेलेवल करवाई है जिससे कि आप लोग जो है पैसेज को समझ सके और उससे समझने जो भी कोश्चन आंसर हो कोश्चन हो सकते हैं उनका जवाब आसानी किसे दे पाइब चली तो यह पैसेज आप लोग पढ़ेंगे पीडिये डॉनलोर करने के बाद में उसके बाद में जो है आप कोश्चन आंसर कोश्चन को एक बार फिर से री विजट करेंगे इसको repeat करेंगे, clear है, चलिए, तो directly question answer ओकर हम discuss पर move करते हैं, पहला question है यहाँ पर मैसोर variety contains a leave of, कहा जा रहा है कि मैसोर में, मैसोर में जो इलाइची की variety है, वो किस प्रकार की है, चार option दिए गए है, लेमोनिन टाइप की है, सिन्योल है, या फिर A और B दोनों है, या इन में स कोई नहीं, तो दोस्तों मैं आपको बता दू, मैसोर में और करनाटक में, मैसोर, करनाटक, यहाँ पर जो है, इलाइची की business प्रजाती पाई जाती है, यह कहें कि सबसे ज़्यादा जो quantity होती है, अगर हम contents की बात करें, तो सबसे ज़्यादा केरल में पाई जाती है, इलाइची के मामले में भारत में दो किस्मी की इलाइची होती है, दो किस्मी की एक बड़ी इलाइची और एक छोटी इलाइची, आप लोग संबबता अच्छे से परिची थे दोनों प्रकार से, जो बड़ी इलाइची होती है, यह थोड़ी सी कम मैजपूर्ण होती है, क् कि इसका प्रियोग कम होता है कम बस्तुम में इसका प्रियोग होता है और इसकी उत्तपादन के अगर बात करें तो यह उत्तरपूर बाले च्छेत्रों में अधिक्तम रूप से ordinary होती जैसे कि अगर आप ऊतर आप में को पस्चिम बंगाल को देख लिए मिजोरं में नागलेंग में तो इन चेत्रों में जो है यह विसेस रूप से इसकी खेती होती है लेकिन इसके अलावा अगर हम छोटी इलाइची की बात करें इसकी दूसरी किसमी की बात करें जो बहुत ज्यादा महत्मून है तो इसका उत्प पूरे बात करनाटक की बात करें तो करनाटक में 25 परसेंट और बाकी के अन्य चेत्रों से जो है तो मैं पूरा डिसकस करवाने वाला हूं आपको ठीक है तो मेसोर में जो बेराइटी होती है उसमें यह दोनों क्वालिटी पाए जाती है यहां की इलाइची बिसे सुगंधित होती है सुगंधित होती है इसलिए इसका जो रेट होता ना वह भी बहुत जादा होता है इसलिए इसका ओप्सन कौन से हो जागा दोस्तों ओप्सन सी इसका करेक्ट हो जाएगा ए और बी दोनों क्वालिटी मेसोर की बेराइटी में पा पूर इन्वालिटी गुनुबत्ता में पूर है या एवरेज इन्वालिटी या फिर बैटर इन्वालिटी या ननूब दिस तो यहां अगर हम बात करें तो मैंने क्या कहा था कि इंडिया में जो इलाईची का उत्पदन होता है जो की जो की केसर के बाद में दूसरी एक है यह समझे महें का तो है co इसका उत्पादन होता है भरत में उत्पादन की रूप में दुनिया में सबसे जादा होता है लेकिन हम बात करें हम इसको ना थो पुर कहेंगे क्यों कि Yani सबसे ज्यादा वाली तो यहां पर हम इसको लहेंगे लेंगे तो भारती जो इलाइची होती है वह एपनी प्रोडक्स कार्डमोंस दूस्तों दुनिया में इलाइची के अगर हम बात करें तो भारत के बाद में जो दूसरा नमबर आता है वह गोटे माला देसका आता है जहां पर एक से लेकर के 2000 प्रति वर्स इसका उत्पादन होता है एक हजार से लेकर 2000 प्रतिवर्स उत्पादन होता है तो यहां पर पूचे जा रहा है कि जो गोटे माला प्रोड़क्ट है या गोटे माला की जो इलाइची है वो more but poor quality more but poor quality या फिर मतलब की अत्यदिक होती है लेकिन गुलुबत्ता में कम है या less मतलब उत्पादन कम होता है लेकिन quality बहतर है या फिर more and good quality अत्यदिक होती भी है और quality बहतर है या फिर less and poor quality तो यहां पर इसका करेक्टर होगा कि जो गोटे माला की में जो इलाइची का उत्पादन होता है भारत के बाद में उस इलाइची की कि अगर हम गुलुबत्ता की बा size का लेकिन quality की बात जवाती है तो वह पूर quality की होती इसलिए इसका option A सही हो जाएगा ठीके ना चलिए next question देखते है अगला question है में harvest season of cardamon is in India तो भारत में अगर हम इलाइची के उत्पादन की बात करें तो इसका season कोन सा होता है season कोन सा होता है तो season की बात करें उससे पहले जो है उत्पादन देना प्रारम कर देता इसका पोदा यह बात याद रहे तो इसका जो season होता है यह अगस्त से फरवरी के बीच में होता है अर्था यह कि जब बारिस थम जाती है और सर्दी का winter मोसम आ जाता है सर्दी का मोसम प्रारम हो जाता है तब से लेकर के यह फरवर इसका प्राइटली फोकस कीजिए आप लोग चलिए अगला question देखते हैं अगला question देखते हैं नेक्स्ट कोशन है question नमर पांच है कार्डमर रीचे साट इस येल्डिंग स्टेज इन श्क्राइटली देखते हैं तो पूछजा रहा है कि जो इलाइची है इलाइची जो है अभी आपको रीपीट किया ना कि पोद रोगपण के ठीक दो साल बाद यह उत्पदन देना प्रारम कर देती है तो यहीं यहां पूछे जा रहा है कि इलाइची जो है इलाइची का पोदर ओपन होने के कितने समय बाद में कितने समय बाद में इसका प्लांटेशन होने के कितने समय बाद इसका उत्पदन प्रारम हो जाता है यह फल देना प्रारम कर देता है यह कि तो, सुन हो इमिजेटली या डिपेंड अपोन दअ प्लाटेशन जो प्लाटेशन की आ रहा है उसके उपर निर्बदर करता है या फिर एक साल बात बर और यह यह प्र तो यह तो यह वाला जो सटोप्जन है आपका यह करेच को जाएगा अगला से ऐन्डियान PL less कर्डमन ओफ जो भारती इलाइची है कितने टाइप की है वन टाइप की एक ही प्रकार की है दो प्रकार की है या तीन प्रकार की या नन ओफ एबो मतलब इनमें से कोई नहीं तो अगर आपने पूरी स्टोरी पर ध्यान दिया होगा जैसे में आप ये तक बीच-बीच में हो जाएगा जो कि एक उत्तर हो भारत में होती है उत्तर पूर्वी भारत के सथरों में होता हैं परिक्षोटी इलाइची को दक च traveled के छो विनलाइची है जो भारती इलाइची है इसके छेतर पूछा गया है, तो देखिए मालावार कार्डमन या मैसूर कार्डमन ठीलिए, ओप्शन दिया गया है आपको भारती इंटी बारती इंटी की जो परजातियां होती है ना, तो वो कितने प्रकार की होती है, मैंने भी टाइप नहीं बेभी डाएजिकलिकली पाई आती है लेकिन अगर हम इसकी quality की बात करें जो छोटी इलाइची होती है उसकी भी quality अगर हम बात करें तो मालावार मालावार नाम से जानी आती है और एक मैसुर नाम से जानी आती है तो दो नाम इसके basically है इलाइची के चीक है और यह किस इस तर पर है तो international इस तर पर है correct हो जाएगा A and B both are correct ओके इसलिए C option correct होगा चली अगला question लेते question number 8 है which of the following products of cardamon product by करनाटक तो पूछे जा रहा है कि करनाटक में जो इसका उत्पादन होता है वो पूरे भारत के भारत में कितना प्रतिशत होता है पूरे भारत में कितना प्रतिशत उत्पादन करनाटक में अकेले होता है 29 पर्षेंट 10 पर्षेंट 15 या 60 एगर बात करें तो करनाटक में 25 25% उत्फदन होता है उसको पड़ोगे ना तो आपको पूरा किलियर हो जाएगा कोई नहीं रहेगी चलिए नेक्स्ट लेते हैं नेक्स्ट कोशन लेते हैं कोशन नमर नाइन है कोशन नमर नाइन है सिनोनिम क्या है लेकिन सिनोनिम हर कोई नहीं बताना है भलकि पेसेज़ में जिसको यूज laying अनुनिम नहीं बताना है चार उप्षन है आपके सामने एक्सपैंसिब नोन प्रोडूसर या एक्सपोर्टर तो अगर थोला सा भी कोमन सेंस लगाएंगे ना तो भी इसका अंसर आप लोग इजिली दे पाएंगे ठीके ना डिस्ट्रिबूटर जो प्रोड़क्ट को एक इस्तान से दूसरे इस्तान पर डिस्ट्रिबूट करता है एक्सपोर्टर यहां एक्सपोर्टर यूज किया गया है एक्सपोर्टर किसके लिए देखिए डिस्ट्रिबूटर और एक्सपोर्टर में फरक होता है यह भी याद रहे डिस्ट्रिबूटर वहता है जो एक छेतर के अंदर भी एक कंपनी से माल लेकर के और एक छेतर के अंदर भी डिस्टिबूट कर सकता है या एक राज्य एक राज्य से दूसरे राज्य में डिस्टिबूट कर सकता है या एक देश के अंदर की सीमा में डिस्टिबूट कर सकता है उसको हम डिस्टिबूटर बोलते है बैसिकली लेकिन पैस móच क्रिज़ में एलाइची के जो अम इसलिए एक्सपोर्टर थी बात करते दूसरे देशों में भेजने की बात करते है इसलिए यहाँ पर एक्सपोर्टर सब्द यूज किया गया है इसलिए ओप्शन डी करेक्ट हो जाएगा चलिए नेक्स्ट कोशन लेते हैं इस पेसेज का नेक्स्ट है और लास्ट कोशन है ठीक है इस इलाइची वाली पेसेज का लास्ट कोशन है क्या बोलता है इसमें सिनोनिम पूचा गया है फ्रेग्रेंस का सिनोनिम वाद होता है सुगन्द क्या होता है खुश्बु क्या होता है खुश्बु क्या होता है इसका सिनोनिम होता है खुश्बु फ्रेग्रेंस का फ्रेग्रेंस का हिंदी अर्थ होता है खुश्बु ठीके अब यहां अरोमा का मतलब क्या हो रहा है दोस्तों अरोमा का होता है सुगंद इसलिए इसका ओप्सन एक करेक्ट हो जाएगा कि लिए रहे ना तो यह फर्स्ट पैसेज में यह दस कोशन है मातरी दस कोशन लगा लीजिए इस यह पेसेज अगर आपके एक्जाम में आती है तो एक भी कोशन आउट नहीं होगा पूरे बिजबास से केता हूं इन और धर्म के संबंद इसमें के बीचे बताए गया है कि बिज्ञान और धर्म के बीच में किस प्रकार के संबंद रहे हैं प्राचीन समय में जब धर्म आरूर था यह जब धार्मिक प्रताय या रूडिवादिता चली चला कर दिदी तो उस समय जब विज्ञान आया साइंस ने entry की समाज में तो उसे किस प्रकार से संगर्ष करके दूबे हुए लोगों को उभारने का काम किया है तो इस प्रकार का अर्थ इसके अंतरक समझाया है और सेम कंडिशन है पेसेज में English और Hindi दोनों विरिन डाले में ने दोनों प्रकार से टांसेट करके यहां पर डाला है ताकि आपको पढ़ने में उस समझने में दिक्कत ना आए पेसेज को सेम कंडिशन है फर्स्ट वाली पेसेज की कि कोशन लगाने से पहले आप लोग पूरी पेसेज को एक करके और पूरे पूइंट इसके पढ़ेंगे समझेंगे इसको उसके बाद ही आप कोशन आंसरों क का रिविजन करेंगे अगर आप पेसेज को पढ़ने के बाद कोशन आंसर का रिविजन करते हैं तो आपको बिल्कुल भी समझ्चा नहीं आएगी ठीक है ना चलिए सेगें पेसेज से अप कुछ कोशन लगाते हैं वहीं दस कोशन हम सेकेंड पैसेज से लगाएंगे जिसस से क्यों सीरीज प्रारम कर दी हम उसलिए जरूरी था कि पहले हम इसे को Series को कम्प्रीट करवादे जितने भी महत्मून लगवाक्त तीन सो पचास कोशन आंसर हम इस में इस इंग्लिस लेंगेज में साड़े-तीन सो इंग्सांसर लगाएंगे तो तो हंड्र परसेंट आपक कर पाएं ठीक है इसको complete होने के बाद में इसकी detail classes भी लेंगे वो भी प्राइब करेंगे तो अगर आप विस्तार से पढ़ना चाहेंगे तो बिलकुल उसमें स्वागत है आप लोग का वो भी हम इसको विस्तार से भी पढ़ाएंगे ठीक है ना चली तो second passage है आपकी second passage का पहला question है second passage का पहला question है To what is the reason for men worship the forces of nature पहला question फूशता है पहला question फूशता है कि मानब की प्रकृति की पूजा करने के पीछे क्या कारण थे मानब प्रकृति की पूजा करता था प्राचीन समय में उसके की पीछे कारण क्या था क्यूं करता था तो देखिए दोस्तों जब पहली बार मानक प्रद्वी पर आया तो उसने क्या देखा प्रकरती का आप सोच के देखिए प्रकरती का किस प्रकार का रूप देखा होगा तो बहुत ही विक्राल रूप उसने सबसे पहले फैस किया रूप गिरती थी बहुत भायनक रूप से तो कई प्रकार की प्राकर्टिक आपदाय उससमें आया करती थी क्योंकि प्रद्वी जो ती अपना संतुलन बना रही थी उससमें तो इस संतुलन के दोर में प्रकरती ने मानव को बहुत ज़्यादा प्रताडित किया जो पहली जो प्रारम में मनुष्य आया तो वो प्रकरती से घबरा करके ही वो प्रकरती की पूजा करने लगा प्रकरती की पूजा में जैसे सूरी की पूजा करने लगा पेड़ कोदों की पूजा करने लग लगा नदियों की जहर्णों की पूजा करने लगा तो किस कारण से पूजा की ती उसने डर के कारण तो यहां पर ओप्सन दिए गया है जो आपकी पवित्र किताबे होती है वो सिखाती है मानब को वो कहती है या दवाब डालती है कि आप प्रकरती की पूजा करें या ना तो यह तो विल्कुल भी नहीं था क्योंकि जो पवित्र ग्रंथ थे यह तो बाद में आए उसके बाद में वर्सिप एलिवेट को है पवित्र बनाती है इसको प्रकरती की और धक्यलती है इस लीकारी में कुछ ईसे बिद्वान लोगों का भी रचना भी की और लोगों को जागरत भी किया और लोगों को वही लोग जागरत कर पायते उस समय के जिनों ने प्रकरती और स्वेम के बीच का जो संबंद था उसको इस्थिर बना लिया था तो एसे लोगों के द्वारा लोगों को क्या किया गया लिब्रेट किया गया ठीके पूजा करने के ल जो यह पेसेज है इसके अनुसार साइन्स और रेलिजियस मतलब कि बिज्ञान और धर्म दोनों क्या है ज़ा समझे दोनों का तो इमज़र इमेज़ इमर्ज आउट ओफ फियर ओफ मैं तो इन दोनों का ही पहले ओप्शन कहे रहा है कि दोनों का ही उद्वव मानब के डर के कारण हुआ है बिज्ञान और धर्म का या फिर इमज़र फोंदा डिजायर ओफ मैं वर्सी फोर्सेस ऑफ नेचर या फिर इंप्लोई डिफ अगर पूरा पूइंट पड़ेंगे लेकिन आप ध्यान दीजिए मैथड ओफ डिफ्रेंट मैथड ओफ क्वालिटी पर डिफ्रेंट मैथड ओफ इंक्वाइरी देखिए कहें यह रहा है क्या बोल रहा है कि इस पैसेज के अकोडिंग साइंस एंड रिलिजियन जो है इन दोनों में किस प्रकार का संबंद है तो यह दोनों एक दूसरे पर निरवर है बैसिकली बिल्कुल यह एक दूसरे पर निरवर है कोई डाउट नहीं है लेकिन दोनों के नियम अलग है दोनों की मेतड अलग है अगर हम बात करें बिज्ञान की साइंस की मेतड की तो साइंस बेसिकली क्या है अब लोकन करना अनुभब करना उपयोग करना ये विज्ञान के नियम बोलते हैं वहीं अगर हम धर्म की बात करें तो धर्म का नियम क्या बोलता है आस्ता बिश्पास ठीके अंतर ज्यान ये धर्म के नियम है तो सिर्फ इनकी जो मेतड है न वो नियाटों हो जाएगा तो यहां पर जब अप इसके टाइप के बिसेस फोकस किया करें कि कैसे का सबस्क्राइब क्या 메ए हो सकता है उस पर Εच्यzus फोकस आप लोगों का होना चाहिए चलिए अगला कोशन कोशन है इसमें ब्स और ओपजृप幕त्र्ण की अवतर में कि हो सकता है उस पर विसेस फोकस आप लोगों का होना चाहिए चलिए अगला कोशन लेते हैं नेक्स्ट कोशन है इसमें वोट वस अब्जेक्ट ऑफ ओतर होली स्क्रिप्टर जो पवित्र ग्रंत होते हैं इनके पीछे उद्देश क्या होता है ओतर का लिखने वाले का उद्दे हो सकता है ओतर का या फिर टू एजुकेट एंड राइस दा हुमर इस्पिर्ट एंड मैंड इग्जाक्टली तो इसका ओप्शन भी करेक्ट होना चाहिए लोगों को लोगों को सिखाना सिखाना प्रगति करने के लिए सिखाना ब्यक्ति के मन और मस्तिसु दोनों को स्ट्र अकोडिंग टू पैसे अड़ जाता है इनके जो थोड़े से डिफिकल हो जाते जो अंजूने सब्दों होते हैं जंसर कुछ नहीं से समय काल होता है समय होता तो प्रेजेंट जंशर मतलब की बरतमान समय में क्या जरूरत है अगर हम पैसेज की अकोडिंग पैसेज को रहे हैं पेसेश के अकोर्डिंग अगर कहा जाए तो बरतमान समय में प्रिजेंट टाइम में किस की जरूरत कि जरूरत है जहां दीजेगा ऑप्शन पर ऑप्शन बोलता है कि फ्री मैंन फॉंदा ओल चुछ ऑफ बोन्डेजिस या फिर या फिर जूडिसियली मिक्स दप्रिंसिपल ऑफ साइंस एंड टू इस्पिट ओफ रिलिजेंट एग्जेक्टली क्या का जा रहा है कि आज बरतमान समय में किस की जरूरत देकि बरतमान समय में प्राचीन समय के तरह सिर्फ हम पर डिपेंड होकर जी ले वो धार्मिक पूट को छोड़ दे क्योंकि साइंस जहां खत्म होती है धर्म की शुरूआत अध्यात्म की शुरूआत की वहां से शुरूआत होती है यह ना साइंस किसी चीज को जब एंड नहीं कर पाता है तो वो भी धर्म का सहरा लेता है और इस इसी कारण से धर्म आज भी जीविद है इस दुनिया में इसलिए इसका राइट ओप्सन जिसे पूचे जा रहा है कि प्रिजेंट टाइम में हमें किस बात किस चीज के आवशकता है तो जो चार ओप्सन है इन में से सबसे ज्यादा इंपोर्डेंट है कि साइन्स और साइन्स और इस्प्रेट ट्यू इस्प्रेट मतलब जो रिलीजियन है इनके जो ट्यू स्प्रेट है या जो इनके प्रिंसिपल है इनके जो वास्तमिक मतलब की जो ट्यू प्रिंसिपल है ना उनके मिक्स अब की आवशकता है दोनों के मिक् प्राकरतिक तत्वों को भी सुरक्षित रख सके इसलिए इसका ऑप्शन भी सही हो जाएगा ठीक है ना चलिए नेक्स्ट कोशन लेते हैं अगला कोशन है नेक्स्ट कोशन है कि बिग्यान ब्यक्ति के मानव के सेवियर के रूप में उब रहा है मतलब के उद़ार करता के रूप में उब रहा है इसा क्यों कहता है जी हाँ पेसेज में का गया है कि जब प्राचीन समय में सिर्फ धर्म आरूर था या धर्म ही पूरी तरह से जो है भिशिता या फेला हुआ था और मानब जो है अपने जीवन को सिर्फ धर्म पर आधरित होकर जीता था उस समय विज्ञान ने एंट्री की यह ना मानब के परफेक्ष लेएं कि बिज्ञान की जी रिसोर्टव है यह ब्यक्ति को परफेक्षन मतलब पूर्ता कि यह ले जाता है इसलिए या फिर साइंसे संगलाइन टुवर्ड रिजनेंड और जनालिवें कियोंकि विज्यान किस और जुकाव है कि меня बिद्धिन मतलब टर टर्क संगत्त कि इसलिए यह मैंन वाउंड इन चैन बाई रिलिज्ए ऑर्तोडोक्स एक्जाट्ली कि क्या निल चुका है भाईये मिग्ञान को उद्धार करता क्यों का गया है मानव का उद्धार करता क्यों कहा गया है वो इसलिए कहा गया था क्योंकि विज्ञान के आने से पहले मानब जो है ना जो रिलिजियस और्थोडोक्सी के साथ में पूरित्रा जकड़ा हुआ था धार्मिक रूडी बादिता में पूरित्रा से जकड़ा हुआ था उसे बाहर नहीं निकाल पा रह तो जब विज्ञान आया तो विज्ञान उसे बास्तिविक ताके दर्सन करवाए और उस जो रूडी वादिता थी उसके चंगुल से बाहर निकाला मानव को इसलिए विज्ञान को मानव का सेवियर कहा जाता है किलिए इसलिए ओप्शन सी करेक्ट होगा नेक्स्ट कोशन है स चीक है नेक्स्ट कोशन है find a synonym of the to believe का यहां synonym पूचा गया है पेसेच के according passage में believe के इस्थान पर कौन से सब्द का प्रियोग किया गया है यह पूच गया तो यह देंकि believe साइन्स में तो बिलीब का कोई इस्तान नहीं है लेकिन धर्म में तो इस्तान है ना तो धर्म में जो यूज किया गया है बिलीब के इस्तान पर क्या इसके स्थान पर क्या यूज किया गया है तो इसके स्थान पर एपिर यूज किया गया है तो बिलीब होगा इच होगा या इसके स्थान पर एपिर या लिबरल तो यह प्रोग्रेस होगा इसका मतलब होता है अब रुद्ध कर देना रूग देना चलिए इसी प्रकार से हमारा आज का सेशन होता है Company next session में जो हम बात करेंगे comprehension मतलब इसी की अंत्रकत के भाग 2 पर बात करेंगे हम इसके पार इसके पार पार 2 पर बात करेंगे और इस पार टू में हम investing से 3 4 और 5 मतलब कि तीन पेसेज के कोशन आंसरों को देखने वाले जिसमें 25 कोशन आंसरों को डिसकस करेंगे को मैं फिर से रिपीट कर दूँ इस पूरी सीरीस में लेक्षर नंबर एक से लेकर के लेक्षर नंबर जितने भी होने वाले हैं उन सभी में कम से कम तीसाड़े 300 को कोशन आंसरों को डिसकस करने वाले हैं जो कि आपके कोश आपके एक्जाम के लिए ना इससे बाहर आपको जाने की अवश्कता है ही नहीं इतना कर लिया ना आपने इस सभी लेक्षरों को अगर अपक्रम अनुसार देख लिए आप लोगों ने और एक्जाम के टाइम पेस लिए गए जो लिंक है गुरूप की उसको जोइन कर सकते हैं अतार कि टेलेग्राम गुरूप और वार्सप गुरूप दोनों गुरूप को जोइन कर सकते हैं आप वहाँ पर आप डेली लिंक आपको क्लास की मिलती रहेगी लिंक के अलावा जो आप नोर्स होते हैं नोर्स लिंक आपको एक साथ ही मिल जाती है तो आपको बार-बार यूटूब में डूर नहीं आवशकता नहीं पड़ती है आप अपना वार्टस खोलेंगे उस लिंक को देखें कि कौन सा सब्जेक्ट पढ़ना है उस सब्जेक्ट पर किलिक करेंगे आपके सभी लेक्षर अपने के झाल